चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और नई क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा, एक कपड़ा व्यापारी ने अपना आधा कपड़ा 20 परसेंट लाभ पर बेचा, शेष आधा 20 परसेंट हानि पर बेचा तथा शेष लागत मूल्य पर बेचा, तो कुल लेन देन में उसका लाभ या हानि क्या होगी, ये एग्जामिनर ने मुझसे पूछा। मान लेते हैं जो उसका कपड़ा है वो कितना है आपका, आपका 100 मीटर है और एक मीटर की कॉस्ट कितनी, एक रुपये, तो उसका मतलब वो सौ रुपये की उसकी कीमत हो गई, यानी सीपी क्रय मूल्य क्या हो गया आपका, सौ रुपये हो गया। अब ये जो आपका कपड़ा है उसमें से आधा यानी कि पचास पचास उसने बीस परसेंट के profit बेचा, तो अगर मैं डायरेक्ट निकालना चाहूँ तो ये बीस बटे में अगर आप सौ करेंगे तो ये बीस पंजे सौ यानी कि एक बटे में पाँच आएगा। तो अगर आप इसका डायरेक्ट सिक्स बाय में फाइव निकालेंगे तो आपको मिलेगा सिक्सटी रुपीज़ में, यानी कि उसने आधा कपड़ा तो उसने साठ रुपये में बेच दिया। फिर कह रहा आधा आ, आ, शेष का आधा, शेष जो पचास बचा है उसका आधा यानी पच्चीस और पच्चीस उसको बीस परसेंट की हानि बेच दिया। तो यहाँ पे देखिए वन बाई फाइव आया था, यानी पाँच रुपये अगर उसका क्रय मूल्य था तो एक रुपये profit बेचा था, तो इसलिए छः बटे पाँच किया था। तो अब एक रुपये की हानि बेच रहा है यानी कि चार बटे में आपका पाँच, तो पच्चीस पच्चीस पच्चीस, यानी कि उसने बीस रुपये पे वो आधे का आधा कपड़ा बेच दिया और बाकी वो क्रय मूल्य बेच दिया, यानी एक रुपये पे एक हिसाब से बेच दिया, यानी पच्चीस रुपये। इनको जोड़ेंगे तो ये कितना होगा पैंतालीस, और पैंतालीस ये कितना होगा वन जीरो आपका फाइव, यानी कि उसने सारा कपड़ा सौ रुपये का खरीदा था और बेचा कितना एक सौ पाँच रुपये में। तो इसका मतलब इन दोनों का जो डिफरेंस आया वो पाँच परसेंट का, पाँच रुपये का है, यानी पाँच परसेंट का क्या होगा उससे profit होगा पूरे लेन देन में। यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में ए होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।